नमस्कार, एनजे india सभी पार्टनरों का हार्दिक स्वागत है और स्वागत है आईएनजी INVESTMENT MANAGEMENT के chief investment officer multi manager funds mister Arvind Bansal ji का। बंसल जी, आपका हार्दिक स्वागत है एनजे के इस विशेष कार्यक्रम में। अंदाज पत्र वैसे हर साल आता है, जाता है, जब भी आता है तो पिछले साल क्या हुआ इसका कोई एनालिसिस होता है कि नहीं वो तो हमें नहीं पता है, लेकिन हर साल हम ये तो चर्चा करते हैं कि इस बजट में क्या हुआ और उसका आने वाले दिनों में क्या असर हो सकती है, इम्पैक्ट क्या आने वाली है। तो सबसे पहला मेरा सवाल आपको यही होगा कि इस बजट पे आपकी प्रतिक्रिया क्या है?
हाँ, हमारे विचार में ये बजट एक्चुअली एक जो लोगों को उम्मीद ज़्यादा नहीं थी इस बजट से, और उम्मीद के हिसाब से उम्मीद के हिसाब से बजट आया है, क्योंकि लोगों को उम्मीद डर लग रहा था ये कि शायद बजट बहुत ख़राब आए, क्योंकि इलेक्शन होने वाले हैं दो साल में, तो लोगों को लग रहा था कि हर साल इलेक्शन से नॉर्मली एक साल पहले जब बजट आता है तभी बहुत सारी पॉपुलिस्ट स्कीम जो हैं गवर्नमेंट अनाउंस करती है, तो लोगों को लग रहा था कि यूपी इलेक्शन के हारने के बाद, या यूपी इलेक्शन हारने तो नहीं कहूँगा, congress को बहुत उम्मीदें थी, पर उसके उस उम्मीद पे उनके हिसाब से सीटें नहीं आई, तो हो सकता था कि ये बजट में बहुत सारे खर्चे की संभावना सरकार करे, पर उन्होंने नहीं किया। उन्होंने पिछले साल से पिछले साल जो खर्चा सरकार का उनकी आमदनी से फाइव पाँच पॉइंट नौ परसेंट ज़्यादा था, इस साल उन्होंने प्रोजेक्ट किया है कि फाइव पॉइंट वन परसेंट होगा। तो उस साल लो, लोगों का अनुमान था पाँच परसेंट के आसपास आएगा, तो फाइव पॉइंट वन ज़्यादा नहीं है। आ, उसमें थोड़े क्वेश्चन मार्क हैं कि सरकार ने बोला है कि जो कंपनियों में स्टेक बेचने से वो तीस हज़ार करोड़ स्पेक्ट्रम टू जी और स्पेक्ट्रम बेचेंगे उससे चालीस हज़ार करोड़, तो सत्तर हज़ार करोड़ सरकार ने ऐसे आ, माना है कि आएगा। वो कितना होगा वो देखने हैं, साल के भीतर देखेंगे। और था एक्साइज ड्यूटी और जो आपका सेल्स सर्विस टैक्स है वो भी बढ़ा दिया दो परसेंट, और बहुत सारे और प्रोडक्ट्स और सर्विसेज जिन पे टैक्स नहीं लगता था उनको इंक्लूड कर लिया। तो उससे लग रहा है कि 5.1 शायद सरकार पूरा 5.1 पे आ जाए, थोड़ा बहुत इधर उधर हो सकता है, तब देखेंगे। अभी तक तो उम्मीद ये है। तो उसके अलावा कुछ ज़्यादा नहीं था बजट में, तो लोगों को जो डर लग रहा था वैसा कुछ नहीं है। एक जो नेगेटिव है कि जिसमें सरकार ने बोला है कि इनकम टैक्स एक्ट जो उन्नीस सौ बासठ से कंपनी जिन्होंने भी किसी ने भी हिंदुस्तानी कंपनीज़ को ख़रीदा बेचा है या कोई भी हिंदुस्तानी एसेट जो था अगर किसी ने उन्नीस सौ बासठ के बाद ख़रीदा या बेचा है बाहर से लिया हुआ, बाहर वाली कोई कंपनी थी, तो उसको हो सकता है india में टैक्स देना पड़े। तो वो थोड़ा नेगेटिव है इंटरनेशनल इन्वेस्टर के हिसाब से या इंटरनेशनल बिजनेसेस के हिसाब से। तो पर अभी तक बजट पास नहीं हुआ तो देखते हैं।
राइट, बंसल जी, आपने जो बताया कि काफ़ी उम्मीदें नहीं थी, फिर आपने ये बताया कि सर्विस टैक्स दो परसेंट बढ़ा दिया, एक्साइज एंड कस्टम्स में दो परसेंट ड्यूटी बढ़ गई। क्या आपको नहीं लग रहा है कि आने वाले दिनों में ये जो बढ़ावा है वो इन्फ्लेशन को और बढ़ावा देगा या हमारे आर्थिक विकास को कम करेगा?
एक्चुअली अगर आप देखें तो इनडायरेक्टली अभी भी करता है। अभी क्या होता है कि सरकार, अगर सरकार के खर्चे पूरे नहीं होते सरकार की आमदनी से, तो सरकार मार्केट से बोरो करती है, ठीक है। तो अगर बोरो करती है तो जो प्राइवेट सेक्टर में जो ब्याज की दरें हैं वो ऊपर रहती हैं। अगर सरकार के खर्चे जैसे जैसे उनकी आमदनी के पास आएंगे, सरकार कम बोरो करेगी और कैपिटल जो है आ, लोगों को आसानी से अवेलेबल होगी। तो वो मेरे को नहीं लगता कि आप इस चाहे आप टैक्स बढ़ाओ या ना बढ़ाओ, उससे इन्फ्लेशन पे कितना फ़र्क पड़ेगा, क्योंकि वो इनडायरेक्टली इम्पैक्ट तो करता ही है। और दूसरी बात ये है कि एक्साइज ड्यूटी और जो सर्विस टैक्स बढ़ाया है ये 2007 से अभी भी कम है। तब 14 परसेंट होता था, अभी 12 परसेंट है, तो 2 परसेंट अभी भी कम है। 2008 के जो इंटरनेशनल मार्केट्स में क्राइसिस हुआ था उसके बाद बहुत कम कर दिया गया था, तो धीरे धीरे बढ़ाया। लोगों को ये बढ़ाने की उम्मीद शायद पिछले साल भी थी, पिछले साल नहीं बढ़ाया, इस साल बढ़ा दिया है। तो लगता, मेरे को नहीं लगता कि इन्फ्लेशन पे मेरे को लगता है कि थोड़ा बहुत इफेक्ट पड़ेगा, पर कोई चारा नहीं है क्योंकि सरकार के खर्चे बहुत ज़्यादा हैं और आमदनी कम है और ग्रोथ रेट भी कम हो रही है। पहले हम साढ़े आठ नौ परसेंट पे ग्रो करते थे, अभी जो लास्ट क्वार्टर का सिक्स पॉइंट वन पे आया है, है तो उसके कारण मेरे को नहीं लगता कि आप, अगर आपकी ग्रोथ रेट भी कम हो रही है, अगर आप टैक्स भी कम करोगे तो सरकार के आमदनी बहुत कम हो जाएगी, तो उसके कारण आपको टैक्स तो बढ़ाना ही पड़ेगा। क्वेश्चन ये था कि अगर सरकार सब्सिडीज़ कम करेगी नहीं करेगी, उसके लिए पॉलिटिकल कंसेंसस बहुत ज़रूरी है और उस तभी आप खर्चों पे नियंत्रण पा सकते हैं। पर अगर आपको आमदनी बढ़ानी है तो एक ही तरीका है कि टैक्स बढ़ाओ।
राइट, आपने सही बताया डाइवेस्टमेंट के बारे में। करीबन अंदाज बहुत ज़्यादा है और बहुत सारा पैसा आ भी सकता है, लेकिन हमने कई सालों से देखा है कि what ever the reason में भी, लेकिन जो जो भी चाहते हैं वो होता नहीं है। इसके लिए कोई भी रीज़न हो सकता है, पॉलिटिकल जो भी परिस्थिति है, तो ये डाइवेस्टमेंट की बातें होती हैं लेकिन डाइवेस्टमेंट होता नहीं है। क्या आपको उम्मीद है कि इस बार भी उन्होंने जो चाहा है वो होगा?
एक्चुअली वो उस पर डिपेंड करता है कि कितनी जल्दी प्रोसेस शुरू करते हैं। अगर आप लास्ट ईयर का देखें तो नवंबर दिसंबर में काम करना शुरू करा, तो मार्च तक भी ओएनजीसी हुआ है, बीच में एक दो हुए हैं वो शायद मेरे को इतना ध्यान में नहीं है, पर मार मेनली ओएनजीसी से बारह तेरह हज़ार करोड़ रुपए रेज़ किया है। इस साल उन्होंने तीस हज़ार करोड़ रखा है। अमाउंट ज़्यादा नहीं है, पर अगर करना चाहें तो आराम से कर सकते हैं। पर अगर वो अभी शुरू कर देंगे काम तो आराम से हो सकता है। अगर आप बाद में रेज करोगे तो मार्केट कंडीशन के हिसाब से भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं। अगर मार्केट कंडीशन नहीं है ठीक तो आपको ज़्यादा स्टेक बेचना पड़ेगा। अगर मार्केट कंडीशन ठीक है तो उस टाइम आप कर सकते हो।
राइट, आपने सब्सिडी के बारे में बताया, क्या सब्सिडी कभी भी कम हो ही नहीं सकती?
सब्सिडी कम हो सकती है, पॉलिटिकल विल चाहिए, पॉलिटिकल विल चाहिए। सरकार कोशिश कर रही है आधार के थ्रू, जिसमें कुछ आपको आधार का पता ही होगा कि हर आधार में हर एक हिंदुस्तानी को एक नंबर दिया जाएगा और वो बायोमेट्रिक है, तो आपके उंगलियों के निशान लेते हैं वो, और उसके हिसाब से सरकार कोशिश कर रही है कि आधार के साथ ही बैंक अकाउंट खुल जाए। और जितना वो आज की date में इनडायरेक्ट सब्सिडी देती है कि वो कंपनीज़ को सब्सिडी देती है, चाहे वो फर्टिलाइज़र है या ऑयल कंपनीज़ है, और वो सस्ते दाम में अपने प्रोडक्ट है जो मार्केट में बेचते हैं, उसकी जगह प्रोडक्ट मार्केट रेट पे बिकें और जिन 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 आदमियों को या जिन जिन वर्ग के लोगों को उनको सब्सिडी देनी है उनके अकाउंट में डायरेक्टली ट्रांसफ़र कर सकें। तो कुछ पायलट प्रोजेक्ट चल रहा है कुछ स्टेट्स में, कुछ डिस्ट्रिक्ट्स में, अगर वो सक्सेसफुल हो जाता है हाँ तो बहुत बढ़िया है। ब्राज़ील में बड़े लार्ज स्केल पे होता है ये, जहाँ पे वो प्रीपेड कार्ड दे देते हैं लोगों को और वो लोग प्रीपेड कार्ड से वो जहाँ पे जहाँ पे भी जो सामान ख़रीदना चाहें वो ख़रीद सकते हैं, जिसके ऊपर सब्सिडी मिलती है। फॉर एग्जांपल अगर आप देखें, एक एनालिसिस आया था लास्ट ईयर कि अगर आप अगर आपको इनडायरेक्ट सब्सिडी देनी है या आपको डायरेक्टली पैसे देने हैं जो एन में देते हैं, तो उसकी कॉस्ट ऑफ ट्रांजैक्शन है जो सरकार से पैसे आदमी तक पहुँचने में बीस से सौ रुपये लगते हैं, डिपेंडिंग किस कौन सा है। और अगर आप डायरेक्टली ट्रांसफ़र कर देते हैं तो एक रुपये से कम खर्चा है। तो सरकार को ट्रांसफ़र करने में ही बहुत पैसे बच जाएँगे। फिर लीकेजेस हैं कि एक आदमी जैसे हो कि जी, जैसे मेरा एग्जांपल लो तो अरविंद बंसल, बंसल अरविंद, अरविंद के बंसल, ए के बंसल, तो बहुत सारे लोग इस कारण बहुत सारी सब्सिडी लीकेजेस भी हैं, तो जो कि हो सकता है आधार के बेसिस पे बहुत कम हो जाए। तो सब्सिडी बिल I think हो सकता है कम ना हो, पर जो जिस हिसाब से बढ़ रहा है, अगर उस बढ़ोतरी में ही आपकी ग्रोथ कमी आ जाए तो इतना अमाउंट तो आप दे सकते हो, क्योंकि ग्रोथ रेट से आपका जो एब्सोल्यूट अमाउंट है अगर उतना ही रहे तो ग्रोथ रेट से वो परसेंटेज है जो बजट का वो कम होता रहेगा।
राइट, दो बातें, जीएसटी और डीटीसी। डायरेक्ट टैक्स कोड आने से टैक्स कम हो सकता है, लेकिन डीटीसी आ ही नहीं रहा है। कब से सुन रहे हैं कि आ रहा है, आ रहा है, और इसकी वजह से टैक्स कम नहीं हो रहा है, तो नेचुरली लोगों को ये लगता है कि आ, हमारा भला नहीं हो रहा है। ये कैसे हो सकता है?
दोनों के लिए पॉलिटिकल कंसेंसस चाहिए। हाँ, डीटीसी पे तो I think उन्होंने, जहाँ तक मेरी मेरा अनुमान है कि फाइनेंस कमेटी की रिपोर्ट आ गई थी, पर बजट के बाद बहुत कम टाइम था, तो उन्होंने बोला है फाइनेंस मिनिस्टर ने बजट स्पीच में कि अगले साल करेंगे। जीएसटी में क्योंकि डीटीसी में बहुत सारी चीज़ें हैं जो केंद्र के अंदर आती हैं, जीएसटी के लिए दो दो तिहाई आधे से ज़्यादा स्टेट्स का सहमति ज़रूरी है, तो उसके कारण और बहुत सारे, और जीएसटी में जो मेन है कि आज की date में प्रोडक्शन लेवल पे टैक्स लगता है, तो फैक्ट्री से जब सामान निकलता है तो वहाँ से टैक्स लगता है। जीएसटी में वो कंजम्पशन, कंजम्पशन लेवल पर टैक्स लगने लग जाए कि जब आप तो सामान खरीदोगे वहाँ टैक्स लगेगा। तो जो रेवेन्यू है जहाँ जहाँ जिस जिस स्टेट में प्रोडक्शन होती है उनके रेवेन्यू को अफेक्ट करेगा तो उनका कम हो जाएगा। जिन जिन स्टेट्स में खर्चे होते हैं जहाँ जहाँ लोग खर्चे करते हैं ज़्यादा वहाँ उनका रेवेन्यू बढ़ जाएगा। तो इस इसके लिए पॉलिटिकल सहमति नहीं है और तो जब तक वो नहीं बनती तब तक मेरे को नहीं लगता होगा।
राइट बंसल जी, आर्थिक विकास दर कम हो रहा है और सरकार जो जो भी रीजंस देती है वो कुछ दिमाग में नहीं बैठते हैं। उन्होंने बताया कि पूरे विश्व में एक बड़ी तकलीफ थी और क्राइसिस की वजह से हमारे पर भी इतनी इफेक्ट हुई। ऑयल प्राइसेस की उन्होंने बात बताई, इसकी वजह से हमारे पर इफेक्ट हुई। क्या आप इस बात से सहमत हैं?
नहीं देखिए जो क्राइसिस हुआ 2008 का उसने india को भी इफ़ेक्ट करा बाकियों को भी करा पर हमारा मोमेंटम था 2003 से 2007 तक। जो मोमेंटम से हम 2008-9 कर गए 2010 भी ग्रोथ रेट ठीक रही 2011 में कम हुई। उसका मेन दो तीन रीजंस हैं। एक तो ये है कि हमारा सब्सिडी बिल बहुत ज़्यादा है। तो आप ये देखिए आपके पास खर्चे के लिए पैसे उतने ही हैं या तो आप उसको सब्सिडी पे खर्च कर दो या उसको आप डेवलपमेंट के लिए खर्च करो। तो अगर आप सब्सिडी में करोगे तो आप डेवलपमेंट नहीं कर पाओगे। अगर आप डेवलपमेंट नहीं करोगे तो जो आपकी इन्फ्लेशन है वो कंट्रोल में नहीं आ सकती क्योंकि बहुत सारी चीज़ें हैं। फॉर एग्जांपल अगर आप फूड खाने पीने की चीज़ें लें तो बहुत सारी चीज़ें वेस्ट हो जाती हैं क्योंकि हमारे पास सड़कें नहीं हैं, हमारे पास एडवांस ट्रांसपोर्टेशन नहीं है या जहाँ सामान रखने के लिए स्टोरेज नहीं है। सेकंड ये है कि आपके जो इंफ्रास्ट्रक्चर है, आम आदमी के लिए जाने, आने जाने के लिए बहुत जगह मेट्रो नहीं है। और बहुत तीसरी बात यह है कि बहुत सारी स्टेट्स में बिजली फ्री में दी जाती है। जब स्टेट्स के पास पैसे नहीं है तो या तो बिजली फ्री दे दें या वो आपका क्या कहते हैं हाँ डेवलपमेंट कर सकें। तो जब तक आपका बैलेंस नहीं होता कि आ, और तीसरी बात यह है कि बाहर से जो बहुत सारा पैसा आता था अगर आप देखें कि india में अप्रॉक्सीमेटली डेढ़ से दो परसेंट ग्रोथ रेट है वो बाहर के पैसे से होती है। अगर बाहर का पैसा नहीं आएगा तो हमारी ग्रोथ रेट उतने से कम हो जाएगी। तो पिछले दो डेढ़ साल से 2011 2010 के एंड से बाहर का पैसा नहीं आ रहा तो उसके कारण हमारी ग्रोथ रेट कम होती जा रही है। तो बाहर का पैसा आने बाहर का पैसा जब आता है वो देखता है कि india वर्सेस अदर कंट्रीज़ कि india ज़्यादा अट्रैक्टिव है या कोई और कंट्री ज़्यादा अट्रैक्टिव है। अगर india अच्छा नहीं करता या उनको लगता है कि यहाँ काम नहीं हो रहा तो वो नहीं आता। फॉर एग्ज़ाम्पल अगर आप देखिए कि बहुत सारे बिल जो चाहे वो पेंशन बिल है या लैंड एक्विजिशन बिल है या आपका इंश्योरेंस बिल है तो बहुत सारे बिल हैं जो पास हो जाने चाहिए थे, वो नहीं हो रहे क्योंकि पॉलिटिकल कंसेंसस नहीं है। तो जब तक वो नहीं होता तब तक प्रॉब्लम है। बट अगर आप देखें वर्ल्ड लेवल पे ये प्रॉब्लम सब जगह है। ब्राज़ील में अगर आप रिसेंट रिपोर्ट पढ़ें, ब्राज़ील की ग्रोथ रेट तीन रेट तीन परसेंट से कम हो गई है। चाइना भी स्लो डाउन हो रहा है।
उसका मेन रीज़न ये है कि बहुत जगह ग्रोथ रेट के कारण इकोनॉमी ओवर हीट हो गई, इन्फ्लेशन ज़रूरत से ज़्यादा बढ़ गई और क्योंकि गरीब लोग इन इंक्लूडिंग india बहुत ज़्यादा लोग हैं तो उन्होंने ब्याज की दरें बढ़ाई और उससे ग्रोथ रेट कम हो रही है। तो I think cycle है ये, बट जो अगर आप देखें 2003 से पहले 98 99 से 2003 तक india में ऐसी ग्रोथ रेट होती थी छः से सात परसेंट। आपके कॉर्पोरेट्स के पास बहुत सारा डेट होता था तो धीरे धीरे हर पाँच छः साल में कॉर्पोरेट्स ने डेट कम किया। तो इत, आप इससे फास्ट ग्रोथ रेट <coughs> सॉरी इससे फास्ट ग्रोथ रेट आप कम ब्याज की दरों पे भी आप 2003 से 2007 में देखें, अब ब्याज की दरें ज़्यादा हैं और ग्रोथ रेट कम है, फिस्कल डेफिसिट भी ज़्यादा है, तो जब तक ये सारी प्रॉब्लम्स कंट्रोल में नहीं आती तब तक उम्मीद करना कि हम आठ नौ परसेंट पे ग्रो करने लग जाएंगे मुश्किल है।
बंसल जी, स्टॉक मार्केट को हम आर्थिक प्रगति की पारासीसी गिनते आए हैं। इस बजट में स्टॉक मार्केट में के लिए अंदाज पत्र में कोई प्रोविजन किया गया है या तो म्यूचुअल फंड इंडस्ट्री को बढ़ावा देने के लिए कुछ प्रावधान किए गए हैं?
एक तो तो एस टी टी कम किया है बीस परसेंट, तो one point one two five percent से पॉइंट वन ज़ीरो परसेंट कर दिया है। एक वो राजीव गांधी स्कीम शुरू करी है जिसमें अगर आप तीन साल के लिए एक तीन साल के लॉक इन के लिए एक लाख रुपए के शेयर्स खरीदेंगे तो उस पर पचास हज़ार रुपये पे आपको डिडक्शन मिलेगी। तीसरा ये है कि इंफ्रास्ट्रक्चर बॉन्ड्स हैं जो तीस हज़ार से साठ हज़ार करोड़ कर दिए हैं। तो ये हैं जो तीन मेन प्रोविजंस हैं स्टॉक मार्केट के लिए। आ, बाकी ये है कि इवेंट्स हैं जो सारा साल होते हैं, तो सरकार का मतलब किस हिसाब से काम करेगी या कंपनीज किस हिसाब से ब्याज के, I think जो अगर आप इंटरनेशनल इन्वेस्टर के हिसाब से देखें तो वो दो तीन चीज़ें देखता है कि भारत में महंगाई कम हो रही है नहीं हो रही, भारत में ब्याज की दरें कम हो रही है नहीं हो रही, ये दो चीज़ें मेन देखता है। बाकी सब जगह तो बाकी सारी चीज़ें तो पहले भी होती थी अब भी होती हैं। तो जब तक वो कंट्रोल में नहीं आएगा तब तक स्टॉक मार्केट पे आ, कितना इन्फ्लुएंस होगा बजट का भी वो भी क्वेश्चन मार्क है। पर एट the same time अगर दुनिया में ग्रोथ रेट बढ़ रही है तो india पे भी पॉजिटिव इम्पैक्ट हो सकता है।
बंसल जी, what is the mood of the investor? Stock market में is this the right time to enter into it? और म्यूचुअल फंड का जो ग्रोथ था वो भी काफ़ी कम हो चुका है, या तो म्यूचुअल फंड में से लोगों को इंटरेस्ट कम हो गया है या म्यूचुअल फंड की जो भी प्रावधान की गई है, खास करके जो बीच में जो एजेंट्स वगैरह हम बोलते हैं या पार्टनर्स जिसको बोलते हैं, उनके साथ जो कमीशन के बारे में जो तकलीफ हुई थी, तो आपको क्या लग रहा है इसकी वजह से जो म्यूचुअल फंड इंडस्ट्री ग्रो करती थी वो काफ़ी हद तक कम हो गई है?
नहीं, देखिए, सारी चीज़ों का थोड़ा थोड़ा इम्पैक्ट है। एक तो अगर आप देखें कि हाँ 2007 से 2011 तक स्टॉक मार्केट में लोगों ने पैसे नहीं बनाए। 2007 में निफ्टी 6300 तक गया था, अभी हम 5200 पे हैं। तो एक आम आदमी जिसने स्टॉक मार्केट में पैसे लगाए थे, वो उसने पैसे नहीं बनाए। सेकंड है रेगुलेटरी चेंजेस जो कमीशन पे हुई हैं, उसका भी इम्पैक्ट है। हाँ तीसरा ये है कि पर अगर आप कंपोजिशन देखें, कंपोजिशन में आम, आज आम आदमी बहुत सारे पैसे डेट फंड में लगाने लगा है। पहले 2007 तक आम आदमी इक्विटी फंड में लगाता था, अब वो डेट फंड में लगाता है, एफएमपी में लगाता है। लिक्विड में भी, लिक्विड में अगर एक साल का रिटर्न लगाओ तो अप्रॉक्सीमेटली नाइन परसेंट है पिछले एक साल में। तो बहुत आम आदमी को बहुत alternative, attractive and lesser risky proposition दिखता है। तीसरा वो देखता है कि रिस्की प्रोपोजिशन जो इक्विटी है उसमें उसको कितने पिछले चार पाँच साल में पैसे बने, स्पेशली अगर चाहे वो लमसम इन्वेस्टर है चाहे वो एसआईपी में इन्वेस्टर है। मैं सुनता हूँ कि एसआईपी में भी लोगों ने डिपेंडिंग किस फंड में इन्वेस्ट किया, दो से पाँच परसेंट टाइप बनाया, जो इसने 2008 में भी कम लेवल पे इन्वेस्ट किया। तो उस हिसाब से हाँ, मेरे हिसाब से कि ऑब्वियसली रेगुलेटरी चेंजेस की वजह से जो साइज़ है इंडस्ट्री का शायद नहीं बढ़ पाया है, बट ओवरऑल कंपोजिशन है जो इंडस्ट्री का कि जो पहले आम आदमी इक्विटी फंड में ही पैसा लगाता था, आज का आम आदमी बहुत डेट फंड में पैसा लगा रहा है। तो सबका थोड़ा थोड़ा इम्पैक्ट है एंड वो धीरे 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 मेरे हिसाब से ठीक हो जाएगा।
राइट, कोई सेक्टर स्पेसिफिक जोगवाई अंदाज पत्र में की गई है ताकि ये पर्टिकुलर जो सेक्टर है उसको बढ़ावा मिले, ताकि हम उसमें इन्वेस्ट कर सकें?
नहीं, ऐसा तो आई थिंक कोई पर्टिकुलर नहीं है कि जिसमें जी बहुत प्रोविज़न दिया गया हो। मेरे हिसाब से जिस हिसाब से पिछले पाँच सात साल में एसेट क्लासेस हैं, चाहे वो गोल्ड है, चाहे वो फिक्स्ड इनकम है, चाहे वो इक्विटी है, जिस हिसाब से डिफरेंट डिफरेंट रिटर्न्स आए हैं, मेरे हिसाब से एक आम इन्वेस्टर को या आम आदमी को एसेट एलोकेशन अप्रोच देखना चाहिए। उसको डिपेंडिंग ऑन कि उसका रिस्क प्रोफाइल कैसा है, हाँ, उसमें उस हिसाब से कितना इक्विटी में लगाना है, कितना डेट में लगाना है, कितना गोल्ड में लगाना है, वो देखे और उस हिसाब से चूज़ करे। क्योंकि अगर आप देखें, हाँ, गोल्ड सिर्फ एक ही एसेट क्लास है जिसने 2000 से के बाद अब पॉजिटिव रिटर्न दिया है ईयर ऑन ईयर, इक्विटीज़ ने नहीं दिया। और डेट में हर साल पॉजिटिव रिटर्न बना है। तो अगर अगर पिछले इन्वेस्टर खड़ा होकर बोलता है कि मेरे को चार साल से पैसा नहीं बना, तो वो सही बोल रहा है। तो वो इक्विटी के अलावा कहीं और भी लगाना चाहता है, मेरे हिसाब से उसको ऐसा करना चाहिए।
राइट, एक अंतिम प्रश्न के साथ हमारी बात समाप्त करते हैं। आईएनजी INVESTMENT MANAGEMENT की जो बिल्कुल पहली चार प्रोडक्ट या पहली पांच प्रोडक्ट जिन्होंने अच्छा परफॉर्म किया, उसकी थोड़ी इन्फॉर्मेशन आप शेयर करेंगे?
देखिए, हमारा जो एन जे हमारा फाइनेंशियल प्लानिंग प्रोडक्ट बेचता है, हाँ वो बहुत अच्छा है, उसमें चार रिस्क प्रोफाइल्स हैं। एक प्योर date है और दूसरा जिसमें दूसरा एक एम आई पी टाइप्स है जिसमें बीस परसेंट इक्विटी है, दस परसेंट गोल्ड है और बाकी date है। और तीसरा है जिसमें चालीस परसेंट इक्विटी है, दस परसेंट गोल्ड है, बाकी date है। और पाँचवा जिसमें सत्तर परसेंट इक्विटी है, पाँच परसेंट गोल्ड है, बाकी date है। तो मेरे हिसाब से वो बहुत बढ़िया प्रोडक्ट है एक आम रिटेल इन्वेस्टर के लिए। और उसको उस पर ही फोकस करना चाहिए क्योंकि उसमें एसेट एलोकेशन है, जब किसी फंड मैनेजर को चेंज करना होता है हम कर देते हैं, उसको ध्यान देने की ज़रूरत नहीं है। अगर किसी एसेट क्लास में बहुत पैसे बनते हैं और उसका वेट बढ़ गया है, हम फिर से उसको रीबैलेंस कर देते हैं, जो कि एक आम आदमी के लिए बहुत मुश्किल है।
Right, thank you very much Arvind Bansal ji. दर्शक मित्रों, हमारे एनजे के सभी पार्टनर्स ये थे Arvind Bansal ji, chief investment officer, multi manager funds, ING investment management. NJ से बात करने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आपके दोस्त निखिल मद्रासी को आगे दीजिए। नमस्कार।